नमस्कार मित्रो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरी यूटूब चैनल जोतिश ग्यानी पर मैं आशी शर्मा आज आपको बताऊंगी 11 फरवरी 2023 का दैनिक राशी फल साथ ही हम जानेंगे पंचांग क्या रहने वाला है पहले पंचांग की बात कर लेते हैं तो आज की तीथी पंचमी रहने वाली है नौबच कर 11 मिनिट तक रहेगी नक्षत्र की बात करे तो चित्रा नक्षत्र रहने वाला है करण टैतिल रहने वाला है, 9 बच कर 11 मिनिट तक रहेगा, उसके बाद में गर लग जाएगा पक्ष की बात करें तो आज क्रिश्न पक्ष रहने वाली है योग सूल रहेगा, 4 बच कर 20 मिनिट तक रहने वाला है दिन शनिवार रहने वाला है, अब सूर्यदे और सूर्यास्त की बात करते हैं तो सूर्यदे होगा 6 बच कर 41 मिनिट सुबह के समय पर होगा और सूर्यास्त 5 बच कर 56 मिनिट पर शाम के समय पर होगा चंद्रोदर चंद्रास्त की बात करें तो शुब मूरत अभिजीत मूरत रहेगा 11 बचकर 56 मिनिट से लेकर 12 बचकर 41 मिनिट तक रहने वाला है अशुब मूरत की बात करें तो राहु काल 9 बचकर 30 मिनिट से 10 बचकर 54 मिनिट तक रहने वाला है अब बात करते हैं दिशाशूल की दिशाशूल क्या रहने वाली है तो तो था हमारा 11 फरवरी 2023 का पंचांग, अब हम बात करेंगे दैनिक राशी फल की, वीडियो को अन तक अवश्य देखिएगा, क्योंकि वीडियो के अन में हम हर राशी के सार जितने भी राशी है, उस सब के उपाए भी जानेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं मेश राशी से, मेश राशी वालों के लिए कैसा राएगा 11 फरवरी का दिन, आज आपका स्वास्त दुरुस्त रहने वाला है, पूरी उम्मीद है, आपके अच्छे स्वास्त के चलते, आज आप अपने दोस्तों के साथ में खेलने का प्लैन बना सकते हैं, आर्थिक तोर पर सुधार तय ह दोस्त और घर वाले आपको प्यार और सहयोग देंगे, आज आप अपने प्रेमी के साथ में कई घूमने का प्लैन भी बना सकते हैं, लेकिन किसी जरूरी काम के आजाने से आपका प्लैन कामियाब नहीं हो पाएगा, किसी वज़य से आप दोनों के बीच में थोड़ी सी ब करती भी आपको सला दें, तो आप उसे सुनें, क्योंकि कई बार छोटे लोगों भी अच्छे सला दे सकते हैं, छोटे लोगों से भी आपको अपने जीवन में बहुत कुछ सीखने के लिए मिल सकता है, अब बात करते हैं उपाई की, तो आज किसी से थोड़ा कहा सुनी हो स आपको मानसिक शांती के लिए तनाव के कारणों का सामधान करना चाहिए, जो लोग लगु उद्ध्योग करते हैं, उन्हें आज के दिन अपने किसी करीबी को कोई सला मिल सकती है, जिससे उन्हें आर्थिक लाब होने की संभावना है, दूसरों की कम्या डूणने का, गैर आपकी और मोड सकते हैं, आपका समझ, आपको समझना चाहिए कि यह केवल समय की बरबादी है, और इससे कुछ हासल नहीं हो सकता, बैतर रहेगा कि आप अपनी यह आदत बदल दे, समय कामकाज, पैसा, यार दोस्त, नाते रिष्टे, सब एक और और आपका प्यार एक तर आप लोगों से दूर होकर अपने पसंदीदा काम करने चाहेंगे, ऐसा करके आप हमें सकारात्मक बदलाव भी आएंगे, शादी सोजाद जिंदगी के नजरिये से यह दिन शांदार रहने वाला है, आपके परीजन, आपके साथ कोई, आपको किसी जगह ले जा सकते हैं, ह पैरोमंदिर में दूच चड़ाने से आपके फैमिली लाइफ परिवारिक जीवन अच्छी रहेगी, अब बात करते हैं मिथुन राशी की, मिथुन राशी वालों के लिए कैसर रहेगा 11 फरवरी का दिन, दिन फायदे मन साबित हो सकता है आपके लिए, आप किसी पुरानी परताल कर ले, उस वक्त इस बात को समझने का है कि घुसा छोटा पागलपन है और यह आपको बारी नुकसान पहुचा सकता है, बारी नुकसान की तरफ धकेल सकता है, हर बात पर प्यार दिखावा करना ठीक नहीं है, इसके साथ ही आपको रिष्टा सुधारने की जगह बि आज आप अपने जीवन साथी के साथ में काफी आत्मी बातचीत कर सकते हैं, प्यार के रिष्टे को मजबूती देने के लिए आज आप अपने पार्टनर के साथ में शादी का प्रस्ताव रख सकते हैं, अब बात करते हैं उपाई की तो आपको चावल के, चावल या तो आज के दिन आपके चैरे पर मुश्कान बिखरी रहेगी और अजनभी भी जानने पहचानने से मैसूश होंगे आपके घर से जुड़ा निवेश फायदेमन रहेगा परिवारी तनाव को अपनी एकागरता भंग करने नहीं देना चाहिए आपको एकागरता भंग नहीं करनी होगी बुरे दोर ज्यादा सिखाता है जो भी बुरा समय होता है वो ज्यादा हमें सिखा कर जाता है उदासी से भवर में खुद को खोकर वक्त बरबाद न करें, आपको वक्त बरबाद करने से बचना होगा, जिन्दगी के सबक को जानने और सीखने की कोशिश करनी होगी, प्यार मुहबत के मामले में दबाव बनाने की कोशिश न करें, वक्त पर चलने के साथ साथ आपको आज आप समझ ले, लेकिन इसके बावजूत भी आप अपने घर वालों को पर्याप समय नहीं दे पाएंगे, ज्यादा खर्च की वज़ा से जीवन साती से खटपट हो सकती है, जीवन का आनंद अपने लोगों के साथ लेकर चलना, यह बात आज आपको इस पस्ट रूप से स चूता दान करना चाहिए, अब बात करता है सिंग राशी की, सिंग राशी वालों के कैसे रहेगा 11 फरवरी का दिन, काम का बोज आज आज आपको तुछ तनाव खीच सी वजह बन सकती है, आपको थोड़ा सा तनाव सब महसूस हो सकता है, यात्रा आपको थकान और तनाव देगी, लेकिन आर्थिक तोर पर फायदे मन साबित होगी, आज काम तनाव भरा और थोड़ा सा थकावट भरा रहने वाला है, लेकिन दोस्तों के साथ आपको खुश मिजाज और जिन्दा दिली बनाए रखेगा, विवाप्रस्ताव के लिए सही समय है, क्योंकि आपका प उसे सही तरीके से इस्तमाल करना सीखे, अगर आप अपने जीवन साती से इस नहीं की आशा रखते हैं, तो यह दिन आपका आशाव से पूरा हो सकता है, पूरा कर सकते हैं आपकी जीवन साती है, आपका रंगी साती आज आपके लिए घर पर कोई सर्प्राइस डिश बना स चाहिए, इससे स्वास्त की जो परेशानियाती स्वास्त सम्मदित वो अच्छे होते हुए दिखाई देगी, अब बात करते हैं कन्याराशी की, कन्याराशी वालोग लिए कैसा रहेगा 11 फरवरी 2023 का दिन, आपकी और से समर्पिद, दिल और बहादुरी का जजबा आपके जीवन साती को खुश देख सकता है, आप जीवन साती को देख पाएंगे ऐसा करते हैं तो, कारे छेतर में या कारोबार में आपकी कोई लापरवाही आज आपको आर्थिक नुकसान करा सकती है, शाम के समय अपने जीवन साती के साथ में आप बाहर खाना, खाने या फिल्म देखने जा सकते हैं जो आपको सुकून देगा और खुश मिजाज बनाएगा जो लोग अब तक सिंगल है उनकी मुलाकात आज किसी खास से होने वाली है या संभावना है लेकिन बात आगे बढ़ने से पहले ये जरूर जान ले कि कहीं वो शक्स किसी के साथ रिष्टे में न हो यात्रा और ब्रह्मन वगेरे ना सिर्फ आनंदाय सिद्ध होंगी बलकि आपको काफी शिक्षप्रदान भी करेगी आपका जीवन साथी किसी परिष्टे की तरह आपका बहुत ध्यान रखेगा आपकी गलत आदते आज आप पर भाड़ी पढ़ सकती है आज के दिन आर्थिक इस्तती अच्छी रहेगी बात करते हैं तुला राशी की तुला राशी वालों के कैसा रहेगा ग्यारा फरवरी का दिन आपको थोड़ा सा मानसिक दबाव के बावजूत भी आपकी सेहत अच्छी रहने वाली है आर्थिक जीवन के इस्तती आज अच्छी नहीं क कर सकती हैं आपके देर रात तक बाहर रहने से और ज्यादा खर्च करने से आपको बचना होगा आप जहां है वही रहेंगे बावजूद भी आपका प्यार आपको एक नए और अनोखे लोक में ले जाए सकता है साथ ही आज आप रोमानी या रोमंटिक सफर पर भी जा सकते है दूसरों को राजी करने के लिए आपको प्रतिभा आपको काफी फायदे मन पहुचाएगी जीवनसाती से निकटता आप जीवनसाती के साथ में ज्यादा समय बिता पाएंगे बहुत ही खुशी वाला पल होगा आपके लिए आज का दिन बहुत थोड़ा उबाव हो सकता है आपके लिए आज का दिन थोड़ा सा उबाव सा बोर सा हो सकता है इसलिए कोई रचनात्मक कारे करें दिन को रोचक बनाने के लिए आपको अच्छे काम या थोड़े से मस्ती भरे काम भी करने चाहिए अब बात करते हैं उपाई की तो कन्या हुवा कुली निस्त्रियों का आदर करने से आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी व्रिश्चिक राशी वालों की बात करें तो 11 फरवरी का दिन कैसा रहेगा अपने नकरात्मक रवाई के चलते आप प्रगती नहीं कर पा रहे हैं या इस बात को समझाने का सही वक्त है कि चिंता की आदर ने आपको सोचने की समता को खतम कर दिया है आपकी जो सोचने की समता है वो कम हो गई है हालात के उजले पहलू की ओर देखे और आप पाएंगे कि चीजे सुधर रही है आपको कोई दोस्त आपसे आज बड़ी रकम उधार मांग सकते हैं अगर आप उनको यह रकम देते हैं तो आप तंगी से परिषान हो सकते हैं थोड़े से छोटे भाई भैन आप से ब्यृत आपसे राय मांग सकते हैं आज आप हर तरफ से प्यार ही प्यार पाएंगे और प्यार ही प्यार फैलाइँगे भरपूर रचनात्मक और उच्शाह आपको एक और फाइदयमंदीन की और ले जा सकता है गया दिन आपके सामान विवाहिक जीवन से कुछ हटकर हो सकता है आपको अपने जीवन साती की और से कुछ खास देखने के लिए मिल सकता है शांती का वास आपके दिल में रहेगा और इसलिए आप घर में भी अच्छा माहूल बना पाएंगे और अच्छा माहूल बन में आपको लाव होता हुआ दिखाई देगा आपकी आर्थिक इस्तिती शुब रहेगी अब बात करते हैं धनुराशी की धनुराशी वालों के लिए कैसा रहेगा 11 फरवरी का दिन आपकी उम्मीद एक महक से भरे हुए खुश्बूर दार फूल की तरह रहेगी वे निवेश योजनाव जो आपको आकर्शिक कर रही है उनके बारे में आप गहराई से जानने की कोशिश करेंगे कोई भी कदम उठाने से पहले आपको विशेशक की सलाह अवश्य रूप से लेनी चाहिए आपका मजाकिया सुभाव आपके चारों और की वातावरन को खुश्णुमा बना देगा आज आपको प्यार का जब आप प्यार और रुमेंच से मिलेगा आज आप सब काम को छोड़ कर उन कामों को करना पसंद करेंगे जिनसे आप बचपन से बचपन के दिनों से करना पसंद करते थे आज के दिन आपके और आपके जीवनसाती के लिए ग्यारी आत् आत्मी होता पूर्ण बातों करने का सही समय होने वाला है, संभव है कि आज आपकी जीब को भरपूर मज़ा मिलेगा, किसी उम्दा रेस्टरेंट में जाने का हो सकता है, आज आप कोई रेस्टरेंट में जाकर खाना खा सकते हैं, जिससे आपके लजीज खाने का लुफ्ट उठा पाएंगे अब बात करते हैं उपाई के तो आर्थिक इस्तिती के लिए आप अपने पत्नी का मान सम्मान वा आदर करना चाहिए अब बात करते हैं मकर राशी की मकर राशी वालोक ले कैसे रहेगा 11 फरवरी 2023 का दिन तो आपको उर्जा इस्तर उचा रखेगा आपकी ज हन्हानी भी हो सकती है बच्चों को पढ़ाई के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है इस समय जो समस्या है आपको जेलनी पड़ रही है वे शनीक है और समय के साथ वे खुद वे खुद खतम हो जाएगी आज अपने खूबसूरतों खूबसूरती कामों को देखने के लिए आपका पूरी तरह खिलेगा जरूरत मंदों की मदद करने की आपकी खासियत आपको सम्मान दिलाएगी यह दिन आपके लिए सामाने वेवाईक जीवन से कुछ हटकर होने वाला होगा आपको अपने जीवन साती की और से कुछ खास देखने के लिए मिल सकता है मांसि शांती और बहुत ही महत्वपून होगी आपके लिए इसके लिए आप किसी बगीचे में नदी के तट पर या मंदिर में जाकर आराम से बैठ कर अपने मन को शांत कर पाएंगे उपाई की बात करें तो आपको रोजाना हरी घास पर नंगी पाउच चलने से आपकी आर्थिक स्तती जो है वो सुधरते हुए दिखाई देगी कुंब राशी की बात करें तो कुंब राशी वालों के लिए कैसा रहेगा 11 फरवरी का दिन चुकि यात्रा के लिहाद से आप अभी कुछ कमजोर है इसलिए लंबी यात्रा से बचने की आपको कोशिश करनी चाहिए जीवन मामलों में और काफी समय से लंबित घर में कामकास के हिसाब से अच्छा दिन रहने वाला है आज आप अपने किसी वादे को पूरा नहीं कर पाएंगे किसी वजह से आपका प्रेमी आपसे नाराज हो सकता है परिवार की जरुरतों को पूरा करते-क्रते आप कई बार योजनाय विगड सकती है दिखावा करने से आज आपको बचना चाहिए ऐसा करेंगे तो आपके करीबी लोग ही आपसे दूर हो जाएंगे इसलिए आपको ध्यान रखने की आवज शक्ता है उपाई की बात करें तो किसी साधू या अपंग व्यक्ति को चार पाई कदान करना चाहिए इससे आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत होते हुए दिखाई देगी मीन राशी की बात करें तो मीन राशी वालोग लिए कैसा रहेगा 11 फरवरी का दिन आज आपकी सेहत में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है आपके आसपास के लोग आपको प्रोचाहिद करेंगे वसराएंगे जिन लोगों को आप जानते हैं उनके जरिये आपको आमदनी के नए इस्तरोत मिलेंगे अगर आप सामाजिक जल्सों और कारिक्रमों में भाग लेते हैं अपने संगी सातियों के से साथ में कोई अच्छा इजाफा कर सकते हैं रोमाइन्स आपके दिल पर काप बीज है आज के दिन घटनाएं अच्छी तो होगी लेकिन तनाव भी देगी जिसके चलते आप थोड़ा सा थकान और दोविदा मैसूस कर पाएंगे आपका जीवन साति आपके बहुत तारीफ करेगा और आप बहुत इसने उठाएंगे ओफिस के दोस्तों के साथ में ज्यादा समय बिताने के लिए आपको आज का दिन अच्छा साबित नहीं होगा ऐसा करके आप अपने घरवालों को गुस्सा दिला सकते हैं या गुस्से का शिकार बना सकते हैं उपाई की बात करें तो आपको मानसिक शांती प्राप्त करने के लिए आज किसी अस्पताल आदी के में रोगी वेक्तियों की मदद करनी चाहिए यह था हमारा दैनिक राशीफल यह वीडियो कैसा लगा प्लीज लाइक, शियर, सब्सक्राइब, कमेंट करके अवश्य बताईएगा जन कुनली बनवाना चाहते है या अपनी कोई भी समस्या का समधान पाना चाहते हैं तो नीची दिएगा नंबर पर आप हमें समपर कर सकते हैं जय श्री राम हमारे पास आएए संपर कीचे जोतिश्य ग्यानी विशार शर्माजी से अधिचान कारी ली विखेट करें हमारा यूट्यूब चैनल जोतिश्य ग्यानी और संपर करें हमारा कॉंटेक्ट नंबर है 782891329 जन्यवादे